सपने हर कोई देखता है, सपने देखना गलत नहीं है हर कोई लाइप में कुछ न कुछ पाना चाहता है जिसके लिए वो लगातार महनत करता है और दिन रात बस उसी के ही सपने देखता है कुछ लोगे तो सपने सच हो जाते हैं वहीं कुछ लोगे सपने कीवस सपने ही बंकी रह जाते हैं क्या आप भी उनमें से एक हैं तो जरूर आप सपने देखते समय कुछ ना कुछ गल्दिया कर रहे होंगे अगर आपने law of attraction को अच्छे समझ दिया तो आप अपनी लाइफ में वह सब पास सकेंगे जिसकी आप चाहर रखते हैं चाहे वो पैसा हो चाहे अच्छी हेल्थ हो चाहे एक बड़ा मकान हो चाहे काड़ी हो चाहे एक अच्छी जॉब या बिस्नस हो चाहे वो एक्छे मार्क से किला हो आज के वीडियो में आप law of attraction को अच्छी से जानेंगे और जानेंगे कि law of attraction को आप अपनी life में कैसे use करें ताकि आपकी सपने सच हो सके वीडियो शुरूर करने से पहले में आपको एक बात पताना चाहती हूँ अगर आप science में जरा भी interest लेते हैं या आप logical reasoning thinking रखते हैं तो आपको मेरे चाल्ल पे एक interesting facts नाम का playlist मिलेगा जिसमें science related कई interesting videos आपको मिलेगे तीस उन्हें भी देख लीजेगा और पसंद आने पे like भी ज़रू कर दीजेगा चलिए अब शुरू करते हैं आज का वीडियो Science के according universe में हर एक चीज और जो कहें कि हर एक चीज और जा का ही रूप है हर एक चीज के अपनी अपनी और जा होती है और हर और जा की अपनी अपनी फ्रिक्वेंजी होती है हम भी उर्जा ही है और जिसे हम पाना चाते वो भी उर्जा ही है और हमारे thoughts हमारे विचार वो भी उर्जा है जब भी हम किसी चीज के लिए लगातार सोचते हैं तो हमारे उस thoughts की frequency यूनिवर्स तक पहुचती है जब हमारे thoughts की frequency उस चीज की frequency से match कर जाती तो उसे लेकर साथ ही साथ उसी frequency की और भी चीजों को लेकर हमारे पास आती है जब पर हम इसी चीज के लिए focus होकर सोचते हैं तो हमें वो चीज मिल जाती है जिस चीज पर हम focus करते हैं वही हम पाते हैं अगर हम negative thoughts रखते हैं या negative चीज़ पर focus करते हैं तो हमे negative चीज़ ही मिलती है और हम दुखी हो जाते हैं जिए universe में हर तरह की उचापाई जाती है positive भी और negative भी और हर एक उचापी frequency होती है जिस तरह की thoughts की frequency आप universe से भीज़ेंगे बस उसी frequency की चीज़ ही आप पाएंगे special लोगों के ही साथ होता है और यह सोच गलत है यह हर एक के साथ हो सकता है यानि कि हर एक का सपना सच हो सकता है law of attraction हमारे thoughts से related है यह नियम यह बताता है कि कोई भी चीज़ अपने jealousy ही चीज़ को अपनी और attract करती है यह law भी चीज़ पर अपलाई होता है जैसे कि gravitational force चलिए उप जानते हैं कि law of attraction को हम कैसे यूज़ करें thought की frequency को अपने मन चाही चीज के frequency से कैसे match करा है सबस्पहदे तो है समझ दीजे कि इस में करना क्या होता है इसमें अपने thoughts की frequency को अपनी मन चाही चीज के frequency से match कराने होती है यह ठीक वैसे ही होता है जैसे कि radio को हम एक particular frequency पे tune करके अपने मन पसंद प्रोग्राम को सुनते हैं सबसे पहले जिस चीज की आप चाह रखते हैं उसके प्रति आपके मन में strong desire होनी चाहिए यह जितनी strong हो की law of attraction उतने अच्छे से काम करेगा यूनिवर्स से आपको clear और positive शब्दों में कोई चीज मांगनी है या उसे कहना है कि वो चीज आपको लाकत दें यूनिवर्स आपके शब्दों पे काम करता है आपको जरा भी negative word का use नहीं करना है इसके बाद एक paper पे आप present tense में लिखें जैसे कि वो चीज आपको मिल गई है आप उस चीज को enjoy कर रहे हैं पूरी feelings के साथ आपको लिखना है present tense में और फिर उसे कई बात दिन में तोराना भी है खुद को भरुसा दिलाना है कि वो चीज आपको मिल चुकी है ऐसा feel करना है ऐसा feel करने से आपके thoughts की frequency उस चीज की frequency से जल्दी से match कर सकेगी और कुछीज आपको चल्दी मिल सकेगी कुछ चीज़ें आपको देर में मिलती हैं पर आपको हताश नहीं होना है आपको अपने feeling को strong बनाए रखना है आपने positive thoughts को negative thoughts में change नहीं होने देना है वरना वो चीज़ आपको कभी नहीं मिल सकेगी law of attraction कैसे काम करता है ये तो आपने जान दिया पर law of attraction को इस्तिमाल करते वक्त कौन सी सावधानिया बरतनी चाहिए चली वो भी जान लेते है law of attraction तभी काम करेगा जब आप उस चीज़ के लिए महनत करेगे यानि कि action लेंगे वो भी पूरे विश्वास के साथ बिना किसी doubt के बस उसी चीज की ही चाह रखें जिस चीज को पाने के आप लाइक हो वना आप इंतजार ही करते रहे जाएंगे यूनिवर्स अच्छे और बुरी चीज में फर्क करना नहीं जानता है उसे तो बस frequency से मतलब होती है जैसे thoughts की frequency आप यूनिवर्स को भेजेगी बस वैसे ही चीज आपको मिलेगी यूनिवर्स से कुछ भी मांगते समय भूल के भी negative word का use ना करें जैसे कि मैं हारना नहीं चाहता हूं यहाँ पे हारना एक negative word है और यह negative word यूनिवर्स तक पहुच जाएगा और आपको वही चीज मिलेगी बलकि इसके जगह आप बोलेंगे कि मैं जीतना चाहता हूं तो जीतना एक positive word है यूनिवर्स आपके श्रप्तों पर काम करता है ना कि आपके इरादों पर है इसलिए यूनिवर्स एक कुछ भी मांगते समय सोस्तमश के श्रप्तों का चुनाओ करें positive energy को भी आपको बाहर निकलना है ताकि आपको positive चीज ही मिले या आपके साथ positive ही हो जो कुछ भी आपके पास है उसके लिए universe को thanks कहना मत भूलेगा वह सभी चीज़ें जो आपको खुशी लेती हैं वह चीज़ें जो आपको अच्छा फील कराती हैं उसके लिए universe को thanks भी कहते रहीगा आपको universe की ताकत पे पूरा भरूसा होना चाहिए कि universe आपको वह चीज लाकर देगा जराबे doubt नहीं होना चाहिए एक तरह से आप खुद पे भरूसा करते हैं और ये भरूसा आपका खुद बढ़ता जाता है आपका आद विश्वास बढ़ता है और ऐसे लोगों के लिए कुछ भी पाना नामुंकि नहीं होता है law of attraction इस्तमाल करते समय आप अपने आपको positive बना रखे और patience रखे law of attraction को आज कर कई लोग अपना रहे हैं पर ये जितना आसान लगता है उतना है नहीं क्योंकि इसके लिए proper discipline और patience आपको रखना होता पर अगर वास्तों में आप किसी चीज को पाना चाहते हैं जिसके लिए आप लगातार महनत कर रहे हैं तो आप इस चीज को भी अपना के देखी रिजल्ट आपको जल्दी मिलेगा I hope आपको अपने सारे questions के जवाब मिल गए होंगे इस वीडियो में अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और दूसरों के साथ शेयर भी किजेगा अब हमारे मुलाताथ होगी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक आप मेरे बागी की वीडियो देखते रहेगा इस वीडियो के एंड में आपको उन वीडियो के लिक में जाएंगे Thank you